तो दोस्तों आज है 22 दिसंबर 2021 और आज मैं लेके आया हूं आपके लिए Integra telecommunication and software limited का कंप्लीट एनालाइज। सो अगर आप इस कंपनी में निवेश करना चाहते हैं या फिर आप इस कंपनी में ऑलरेडी निवेश कर चुके हैं या नुकसान हुआ है या फिर मुनाफा हुआ है, और अगर आप जानना चाहते हैं कि इस कंपनी में निवेश करने का सही समय और एग्जिट होने का सही समय, तो दोस्तों ये video आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। दोस्तों इस video में हम हर चीज़ का डिस्कशन करेंगे। पहले सबसे पहले हम दोस्तों इस कंपनी का फंडामेंटल को समझ लेते हैं, ठीक है। तो मैं लेके आ चुका हूं आपको स्क्रीनर डॉट इन पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस कंपनी का जो टोटल मार्केट कैप है आपको इस वक्त 33.1 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। इस वक्त इसका करंट प्राइस चल रहा है इकतीस रुपये के आसपास। ये लोएस्ट बना चुका है इस साल में तेईस रुपया, इकहत्तर रुपया, सॉरी इकहत्तर रुपया इसका हाईएस्ट है, ऑल टाइम हाई है। प्राइस अर्निंग रेशियो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो। मैं हर video में बताता हूं कि आपको प्राइस अर्निंग रेशियो बहुत ध्यान देना है इन्वेस्ट करने से पहले। इससे दोस्तों आपको कंपनी का वैल्यूएशन पता चलता है कि शेयर इस वक्त महंगा हो गया है या फिर सस्ता हो गया है। तो इस वक्त दोस्तों आज के टाइम पे इसका प्राइस अर्निंग रेशियो जो है ये थोड़ा सा लेवल पे आया हुआ है, अभी ठीक ठाक है, फिर भी शेयर थोड़ा बहुत महंगा है। तो स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज़ें पहले बता देता हूँ, फिर दोस्तों हम चार्ट पैटर्न पे चलेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी इज ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री, ठीक है, डेब्ट फ्री कंपनी है नो डाउट। इसका जो नेगेटिव पॉइंट्स है इस पे थोड़ा सा बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का जो प्रोमोटर्स होल्डिंग है साढ़े सत्रह परसेंट घटाया हुआ है लास्ट क्वार्टर में, इसकी वजह से भी इसका शेयर प्राइस लगातार नीचे चला आया, ठीक है। तो शेयर सॉरी तो प्रोमोटर्स की होल्डिंग और टोटल होल्डिंग इस कंपनी का कितना है और किसके पास है, चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं कंपनी के होल्डिंग्स पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं दिसंबर तक, मैं आपको शुरुआत से बता रहा हूँ, दिसंबर तक, दिसंबर 2018 के लास्ट क्वार्टर में आप यहाँ पे देख सकते हैं बासठ परसेंट से ज़्यादा प्रोमोटर्स का होल्डिंग था, 37 के आसपास पब्लिक का प्रोमोटर्स का होल्ड सॉरी पब्लिक का इसमें शेयर्स था। तो बीच में काफ़ी उतार चढ़ाव आया है। अभी दोस्तों फाइनली हमको ये दिख रहा है कि ये प्रोमोटर जो है अपना होल्डिंग धीरे धीरे करके घटा रहा है और ये पब्लिक खरीद रहा है, ठीक है। तो इस कंपनी में कुल मिला के सिर्फ प्रोमोटर्स और पब्लिक ही बचा हुआ है, इसमें फॉरेन इन्वेस्टर नहीं है, डोमेस्टिक इन्वेस्टर नहीं है, गवर्नमेंट भी नहीं है। तो थोड़ा बहुत रिस्की है, लेकिन प्रोमोटर्स की होल्डिंग के मुताबिक और चार्ट पैटर्न और अगर हम इसका टोटल फंडामेंटल देखें तो कंपनी थोड़ा बहुत ठीक ठाक है। थोड़ा बहुत मतलब हमें थोड़ा बहुत निवेश करना चाहिए, सॉरी थोड़ा बहुत निवेश करना चाहिए, लेकिन रिस्की होगा, ठीक है। तो अभी मैं लेके चलता हूँ आपको सबसे पहले चार्ट पैटर्न पे। तो चार्ट पैटर्न के मुताबिक दोस्तों ये आज के टाइम पे थोड़ा बहुत ठीक ठाक चल रहा है, थोड़ा सा सपोर्ट मिला है इस शेयर को इस वक्त। इसका वीकली चार्ट पैटर्न देखें तो इस हफ्ते में भी लगातार ये साढ़े छः परसेंट के आसपास का लोअर सर्किट दिया है आपको, ठीक है। पूरे महीने का अगर चार्ट पैटर्न देखें तो दो परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है, कोई बात नहीं, ठीक ठाक है, चल रहा है। इस वक्त अड़तीस रुपया इस महीने का हाईएस्ट था इसका, ये लोएस्ट बना चुका है इकतीस रुपया चालीस पैसा, जबकि अभी भी सेम पोजीशन पे खड़ा है ये कंपनी। तो इससे दोस्तों पता चलता है कि इस वक्त इस कंपनी को एक अच्छा सपोर्ट मिला है, ठीक है। तो ये कंपनी इसके बाद कुछ बड़ा करने वाला है, आप ये समझ के चलिए। छः महीने का चार्ट पैटर्न देखें तो छः महीने में लगातार 28% से ज़्यादा नेगेटिव रिटर्न दे चुका है ये शेयर, ठीक है। इस शेयर का दोस्तों, इस शेयर को लेकर जो वीडियो कैंपेनिंग चलाया जा रहा था यूट्यूब में, तब उस टाइम पे बहुत सारे लोग फंस चुके हैं इस शेयर में। तो गलत टाइम पे सही शेयर भी नुकसान देता है अगर आप गलत टाइम पे किसी भी शेयर पे निवेश करते हैं बिना जानकारी के साथ। तो ऐसे टाइम पे दोस्तों जब शेयर लगातार अपर सर्किट पे जा रहा था तभी लोग, कुछ लोगों ने इस पे निवेश किया और दोस्तों यहाँ पे शेयर लगातार फिर से लोअर सर्किट मारा। तो यहाँ पे जो निवेश किया उनको बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ा, क्योंकि दोस्तों उसको नुकसान इसलिए हुआ क्योंकि उसको पता नहीं था कि इस कंपनी में निवेश करने का सही समय क्या है। वो video में देख, यूट्यूब के वीडियोस देख के इंस्पायर हो गया और दोस्तों गलत टाइम पे सही शेयर को भी, गलत टाइम पे इस शेयर को निवेश करके वो फंस चुका है। तो दोस्तों अगर आप इसका चार्ट पैटर्न देखेंगे तो इस वक्त ये लगातार छः महीने से सबसे ज़्यादा लोएस्ट पे है, मतलब इस वक्त आपको निवेश करने का एक शानदार मौका बन रहा है। लेकिन दोस्तों इसकी चार्ट पैटर्न के मुताबिक इसकी जो लोअर सर्किट है इस पे अभी भी थोड़ा सा स्पीड है, नीचे जाने की पूरी संभावना है, ठीक है। पहले पूरी जानकारी जो आपको बता रहा हूँ वो समझ लेना, ध्यान से ऑब्जर्व करना, उसके बाद ही दोस्तों कुछ भी कमेंट करना, मैं आपको बता रहा हूँ। तो मैक्स वन ईयर का देख लेते हैं, एक साल में साढ़े सात परसेंट के आसपास का नेगेटिव रिटर्न दिया हुआ है। एक साल पहले जो निवेश किया हुआ है अब इसको प्रॉफिट भी नहीं हुआ, नुकसान भी नहीं हुआ, वो मतलब ऑलमोस्ट उसको रिकवर करता करता उसका टाइम गया, ठीक है। तो और नुकसान किसको हुआ सबसे ज़्यादा, यहाँ पे वीडियो कैंपेनिंग में आके जो सबसे ज़्यादा निवेश कर दिया उसको बहुत बड़ा नुकसान हुआ। तो दोस्तों एक साल के चार्ट पैटर्न के मुताबिक आप देख सकते हैं यहाँ पे ये अड़तीस रुपया इसका लोएस्ट था, यहाँ पे इकतीस रुपये के आसपास था, यहाँ पे दोस्तों तीस रुपये के आसपास था, ठीक है। और ये दो हज़ार उन्नीस, सॉरी दो हज़ार बीस का ये फरवरी का, तो यहाँ पे चौबीस रुपये के आसपास था। तो अभी अगर हम चार्ट पैटर्न देखें तो इस शेयर में अभी निवेश करने का थोड़ा सा मौका बन चुका है, लेकिन आपको इस कंपनी का फंडामेंटल को कंप्लीट समझना है, क्योंकि दोस्तों इस कंपनी में अभी भी थोड़ा बहुत वॉलेटिलिटी है, कंपनी का शेयर अभी भी नीचे जाने की पूरी संभावना है, ठीक है। मैक्स फाइव ईयर का देख लेते हैं दोस्तों। मैक्स फाइव ईयर में आपको देखेगा यहाँ पे साढ़े छत्तीस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दे चुका है ये कंपनी, इसका लोएस्ट बना चुका है दस रुपये के आसपास। अगर मैक्स टू मैक्स देखें हम, मैक्स टू मैक्स में आपको यहाँ पे एक सौ पाँच परसेंट का रिटर्न देता नज़र आ रहा है, ठीक है।
शुरुआत में जब ये कंपनी लिस्टिंग हुआ तो पंद्रह रुपये के आसपास इसका शेयर प्राइस था, फिर अपर सर्किट में गया, फिर लोअर सर्किट में गया। तो दोस्तों पेनी स्टॉक में निवेश करने का मैं आपको सबसे बेहतरीन तरीका बताता हूँ। जब तक शेयर नीचे है तब तक आपको वेट करना चाहिए, शेयर और नीचे जाएगा, ठीक है। तो जब अपर सर्किट में जाता है उसकी शुरुआत में आपको निवेश करना है। उसकी शुरुआत में अगर आप निवेश करेंगे तो ऐसे टाइम पे अगर आप निवेश करेंगे तो यहाँ पे आप बेच सकते हो, यहाँ पे बाय करके यहाँ पे एग्जिट होना पड़ेगा। नहीं तो पेनी स्टॉक में क्या होता है, जब लोअर सर्किट में जाने लगता है, लगातार लोअर सर्किट जाता है, तब आप शेयर्स को नहीं बेच सकते, ऐसा बहुत से स्टॉक है, ठीक है। तो पेनी स्टॉक में आप लॉन्ग टर्म के लिए निवेश नहीं कर सकते हैं इस वक्त के मार्केट के मुताबिक, ठीक है। अभी जो सिचुएशन चल रहा है मार्केट में, आपको शॉर्ट टर्म में ही इस सारी कंपनियों में गेन करना है। तो दोस्तों आपको जानकारी कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले video में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारे video को अंत तक देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।